आओ बच्चों, सुनो कहानी। बाल कथा मनमौजी कबूतर। एक बाग था खूब बड़ा, फलों के ढेरों पेड़ थे उसमें। इन्हीं में से एक पेड़ पर कबूतर राजा और कबूतर रानी रहते थे। बाग में जब फलों का मौसम आया तब उनके यहाँ दो नन्हे नन्हे कबूतरों ने जन्म लिया। एक का नाम मौजी और दूसरे का मनमौजी रखा गया। मौजी सुशील स्वभाव का था। वह सदा ही अपने माँ बाप के कहे मुताबिक चलता, लेकिन मनमौजी अपने बड़े भाई के विपरीत चंचल स्वभाव का था। वह सदा कोई ना कोई शरारत करता रहता। दोनों अभी छोटे थे और ठीक ढंग से उड़ना भी ना सीख पाए थे। अतः कबूतर राजा और कबूतर रानी उनके अंग संग ही रहते। मनमौजी अक्सर अकेले उड़ने की जिद करता, कहता, मैं बच्चा थोड़े ही हूं, जब तक बाहर अकेले घूमूंगा नहीं मुझे दुनियादारी का ज्ञान कैसे हो पाएगा। इस पर उसके माता-पिता उसे समझाते कि अभी उसके पंखों में पूरी तरह से मजबूती नहीं आ पाई है, इसलिए उसे बाहर अकेले जाने में सब्र से काम लेना चाहिए। अपने माता-पिता के लाख समझाने के बावजूद मनमौजी एक दिन उनसे आंख बचाकर अकेला फुर्र हो गया। बाग से बाहर आ उसने अपने छोटे-छोटे पंखों को जोरों से फड़फड़ाया और सीधे ऊपर की ओर उड़ान भरने की चेष्टा में अपना संतुलन खो बैठा। वह हवा में झूलता हुआ एक पेड़ पर जा गिरा। मनमौजी जहां गिरा वहां कौओं की एक टोली रहती थी। अप्रत्याशित व अन्य प्रजाति के पक्षी को देख सभी कौए आव किताब में मनमौजी की ओर झपटे। मनमौजी बुरी तरह से सहम गया। मनमौजी ने वहां से फौरन बच निकलने में ही अपनी खैरियत देखी, लेकिन वहां से बच निकलने के उसके भरसक प्रयास के बावजूद कुछ एक कौओं द्वारा उसकी ठुकाई हो ही गई। बेचारा मनमौजी मम्मी मम्मी पापा पापा चिल्लाता हुआ किसी तरह कौओं के चंगुल और चक्कर भी उसे बचकर अपने घर सही सलामत पहुंचने में सफल हो गया।
पीड़ा से चिल्लाते कराहते मनमौजी की दुर्दशा देख कबूतर राजा और कबूतर रानी को बहुत दुख हुआ। उन्होंने प्यार से अपनी चोंचों के जरिए उसके जख्मों पर मरहम लगाया। इसके बाद मनमौजी ने प्रण कर लिया कि जब तक वह पूरी तरह से दुनियादारी में परिपक्व नहीं हो जाता, वह अपने माता-पिता के कहे मुताबिक ही चलेगा। तो बच्चों, कथा का सारांश है, जल्दी बड़े होना ठीक नहीं।